Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आप और हम सब ये जानते हैं कि अभी रूस और यूक्रेन के बीच क्या सिचुएशन चल रही है और इसमें सबसे ज़्यादा इफेक्टेड यूक्रेन से MBBS कर रहे स्टूडेंट हुए हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट इंडिया लौट चुके हैं और बाकी स्टूडेंट भी जल्दी ही लौट आएंगे। हम इनकी सकुशल भारत वापसी की ईश्वर से कामना करते हैं और दुआ करते हैं कि ये सलामत रहे। यूक्रेन से इंडिया लौटने के बाद इन स्टूडेंट्स को अपने फ्यूचर की चिंता बनी हुई है, क्योंकि इतना सारा पैसा उन्होंने वहां पर एक्सपेंड किया है। किसी का लास्ट ईयर चल रहा है, किसी का फोर्थ ईयर चल रहा है, लेकिन उनको अभी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। सेंट्रल government और स्टेट government द्वारा उनके लिए आवश्यक कदम उठाए जाएंगे। फिलहाल महाराष्ट्र स्टेट ने इसकी पहल कर दी है। Maharashtra university of health sciences Nashik ने अपने वेबसाइट पर इसके रिगार्डिंग एक पब्लिक नोटिस जारी किया है। ये पब्लिक नोटिस आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं। यहाँ पर एलिजिबिलिटी लिखा हुआ है, डिपार्टमेंट डेट second मार्च 22 है। मराठी में ये पब्लिक नोटिस जारी किया है। तो इसमें ये कहा गया है कि जो स्टूडेंट यूक्रेन से रिटर्न हो रहे हैं, यूक्रेन से लौट रहे हैं, वो एक ये फॉर्म फिल करना है उनको और एलिजिबिलिटी डिपार्टमेंट में उनको भेजना है। ये महाराष्ट्र स्टेट ने पहल कर दी है। ये पीडीएफ फॉर्मेट में भेजना है। यहाँ पर डाटा कलेक्शन फॉर्म दिया गया है, उसका यहाँ पर फॉर्मेट दिया गया है। तो ये फॉर्म उनको भरना है उन स्टूडेंट को जो महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और यूक्रेन से लौटे हैं अभी। तो इसमें दूसरी तरफ आपको फोटो लगाना है और सिग्नेचर करना है फोटोग्राफ्स पर। इसके बाद में इसमें जो डिटेल भरनी है, स्टूडेंट का नेम भरना है, father mother name, date of birth, gender, mobile number, email address, permanent address Maharashtra का। इसके बाद में यूक्रेन में वो कहाँ पर स्टडी कर रहे थे, कौन से ईयर से वो स्टडी कर रहे हैं। इसके बाद एजुकेशनल स्टेटस देना है। अगर वो यूजी कर रहे हैं, अंडर ग्रेजुएट कर रहे हैं, तो कौन से ईयर में है, कौन से ईयर में उन्होंने admission लिया था, कौन से इंस्टीट्यूट में लिया था। अगर इंटर्नशिप कर रहे हैं तो उसकी डिटेल देनी है, पीजी कर रहे हैं तो उसकी भी डिटेल आपको यहाँ पर देनी है। इसके बाद में जिस इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी से वहाँ MBBS कर रहे थे यूक्रेन में, उसका यहाँ पर वेब लिंक और वेबसाइट का लिंक यहाँ पर देना है। और भी कोई आप, आपके पास इंफॉर्मेशन है तो यहाँ पर आप दे सकते हैं। इसके बाद में यहाँ नीचे सेल्फ डिक्लेरेशन देना है और इसके बाद में सिग्नेचर करके फुल नेम लिख के डेट और प्लेस लिखने के बाद में नीचे एड्रेस दिया गया है D M E R dot C T I T at the rate of Maharashtra dot G O V dot in. इस पर भी आप मेल करें और इसके बाद में जो एलिजिबिलिटी डिपार्टमेंट है महाराष्ट्र का, उस पर भी eligibility at M U H S dot A C dot in पर भी पी डी एफ फॉर्मेट में इसको मेल कर दें। तो ये फिलहाल महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए अपडेट थी, बाकी स्टेट्स के लिए जैसे ही अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब इन स्टूडेंट्स के लिए आगे क्या सॉल्यूशन निकलेगा ये तो अभी क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन कुछ ना कुछ सॉल्यूशन जरूर निकलेगा। तो ये जैसे भी कुछ होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। ये इन्फॉर्मेशन भेजी है हमारे क्लिक और get MBBS admission YouTube channel के फाउंडर विनोद कुमार जी ने। हम उनका स्वागत करते हैं और धन्यवाद करते हैं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।